हेलो स्टूडेंट, मेरा नाम है raj kamal. तो आज के इस टॉपिक में हम लोग समझेंगे कैसे आप पेज क्रिएट कर सकते हैं WordPress पे। ओके, सो WordPress में हम लोग पेज क्रिएट करेंगे, साथ ही साथ उसको कैसे एडिट करेंगे, कैसे डिजाइन देते हैं, कैसे कौन सी थीम यूज करते हैं कि जिससे डिजाइन बेटर होता है, ठीक है, कौन सी थीम बेटर होगी एक पेज को डिजाइन करने के लिए, ठीक है। तो हम लोग आज की इस वीडियो में सब कुछ समझ लेंगे, ठीक है। तो गाइस, अभी तक हम लोगों ने पिछले वाले चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ा था introduction to website theme plugins and installation, ठीक है। मतलब कि WordPress की जो थीम को, थीम क्या होती है, WordPress की प्लगइन्स क्या होती है, उसको कैसे इंस्टॉल करते हैं और उसको कैसे अपलोड करते हैं, सब कुछ हम लोगों ने ये सब डिटेल्स सीख लिया था। अच्छा, तो अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक का, जैसा कि हम लोग मैंने अभी बताया कि आपको पेज आपको बनाने आना चाहिए, उससे पहले एक टॉपिक खत्म हो चुका है इंट्रोडक्शन टू WordPress. तो आप एक काम करिएगा, फटाफट जाके ना कोर्स को एनरोल कर लीजिए, क्योंकि इस कोर्स बिल्कुल पूर्ण रूप से फ्री है, इसका कोई भी चार्ज आपसे नहीं लगने वाला है, ठीक है। इसलिए फटाफट जाइए और कोर्स को एनरोल कर लीजिए। ओके, अगर कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन, लिंक जो है इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि कैसे आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, Facebook पे, Instagram पे, कैसी भी तरह से कांटेक्ट कर सकते हैं, मुझे मेल भी कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं, फोन नंबर वगैरह सब कुछ यहाँ पे वेबसाइट पे दिया हुआ है। ओके, तो चलिए फटाफट हम लोग कोर्स को अब आगे बढ़ाते हैं टॉपिक को, ठीक है। और जिन्होंने नहीं किया प्लीज जाके कोर्स को एनरोल कीजिए और उसके जो क्वेश्चन वगैरह मैंने दिए हैं असाइनमेंट को सबमिट कीजिए, क्वेश्चन सबमिट कीजिए, तभी आपको सर्टिफिकेट मिल पाएगा। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। अब सबसे पहले हम लोग को क्या चाहिए गाइस, सबसे पहला काम जो फर्स्ट चीज हमें चाहिए, क्या चाहिए सबसे पहले और फर्स्ट चीज हमें क्या चाहिए, हमें लोकल होस्ट ऑन कर लेना है। क्योंकि गाइस हमें सब कुछ अभी तक अपनी वेबसाइट को जो हम डिजाइन कर रहे हैं सब कुछ लोकल होस्ट पे डिजाइन कर रहे हैं। अभी मैं लाइव पे नहीं जा रहा हूँ, ठीक है। लाइव कैसे जाएंगे तो अंतिम टॉपिक में हम लोग जानेंगे कैसे लाइव करेंगे और वहां से मैं आपको पूरा फिनिशिंग बता दूंगा। लेकिन गाइस उससे पहले हम लोग कैसे किसी भी बढ़िया से बढ़िया पूरी वेबसाइट को लोकल होस्ट पे ही अपना कंप्लीट कर लेने वाले हैं। अगर कोई दिक्कत आती है कि लोकल होस्ट पे कि अब लोकल होस्ट पे बनाने में प्रॉब्लम हो रही है तो हम लोग लाइव, लाइव पे स्विच कर जाएंगे, इससे कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा कोई कसम नहीं है कि नहीं हम लोग लोकल होस्ट पे ही चलाएंगे, ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम आती है, बहुत ज्यादा एरर आता है, जरा परेशानी होती है, ठीक है, चलो भाई लाइव पे करके देख लेंगे, क्योंकि हमें तो वेबसाइट डिजाइन करनी लाइव के लिए और लाइव पे ही, ठीक है। ओके, तो अभी बिना आप ज्यादा बकवास किए हुए फटाफट हम लोग जैम सर्वर अपना स्टार्ट कर लेते हैं। अभी जैम सर्वर क्या है, कैसे, अगर जिन्होंने पिछला वीडियो नहीं देखा होगा उसको नहीं समझ में आएगा, ठीक है। फटाफट जैम सर्वर स्टार्ट कर लिया है और यहाँ पे हम लोग अपना लोकल होस्ट टाइप कर लेते हैं, ठीक है।
ओके, अभी चलिए फटाफट रन कर रहा है वेबसाइट हमारी। अब हम लोग फटाफट, वेबसाइट क्या था, KAMALDNP था। ओके गाइस, तो चलिए देखते हैं क्या है WordPress. ओके चलिए वेबसाइट हमारा रन कर रहा था। हम लोगों ने एक ब्लॉग वेबसाइट, हम लोगों ने थीम इंस्टॉल किया था। चलिए गाइस, अब हमें इसको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए फटाफट बताइए, कमेंट पे लिख के बताइए क्या होना चाहिए, ठीक है। लॉगिन करने के लिए कौन सा हम लोग क्या वर्ड टाइप करेंगे लॉगिन के लिए, फटाफट बताइए। ये मैंने क्वेश्चन दिया भी है, ठीक है, ये क्वेश्चन मैंने दिया भी, इसे जाकर एक बार चेक कर लीजिएगा आप। ओके सो गाइस, ये हमारा फटाफट इंस्टॉल हो चुका है। अब हमें क्या करना है, पेज बनाना है। क्या बनाना है, पेज बनाना है। ओके सो गाइस, पेज के लिए जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया कि पेज कहाँ से और कहाँ दिखाया जाता है। पेज आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अभी हम लोगों ने टोटल तीन पेज बनाए हैं और हमें अपने वेबसाइट को क्या है ना विजिट करके देख लेना है, हमेशा ओपन करके रखना है ताकि क्या हम अपने वेबसाइट को हमेशा चेक करते रहें, यहाँ से बस पेज को रिफ्रेश कर करके। ओके चलिए अब गाइस हमारा ये पेज बन चुका है। ओके अच्छा, अब ये बात आती है कि सबसे पहले पेज को डिजाइन कैसे करते हैं, कैसे पेज को बनाते हैं। सबसे पहले और सबसे आसान तरीका यही है कि आप ऐड न्यू पे क्लिक करिए और ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद आपका एक पेज डिजाइन होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे फटाफट पेज का टाइटल ले लीजिए, किस टाइप का वेबसाइट, किस टाइप का पेज बनाना चाहते हैं। तो मैं बनाना चाहता हूँ होम पेज। चलिए हम लोग एक होम पेज डिजाइन करते हैं, ठीक है। अब इस होम पेज को मैं पूरा डिजाइन करके हम लोग इसी में बता देंगे, ठीक है। होम पेज और होम पेज के बाद लिखते हैं डेमो, ठीक है, होम पेज डेमो। हम लोग डेमो पर्पज के लिए इसको बना रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी एक होम पेज बना है। ओके सो हम लोगों ने होम पेज डेमो लिखा और ये अपडेट हो चुका है। अब गाइस क्या करना है, अब देखिए हमें पेज बनाना है तो सबसे पहले हमें यहाँ पे कुछ चीजें लिखनी पड़ेंगी। जैसे सबसे पहले मैं क्या लिखता हूँ कि होम पेज में है क्या क्या क्या, जैसे मैं लिखता हूँ होम, ठीक है। अच्छा डेमो कॉन्टेक्ट, कुछ डेमो डेटा हम लोग कहीं से कॉपी कर लेते हैं। अच्छा अभी हम लोग यहाँ पे बस डेमो के लिए बना रहे हैं तो हम लोग एक वेबसाइट पे खोल लेते हैं जहाँ से हम लोग अपने कंटेंट को कॉपी कर लेंगे, ठीक है। आपको जो भी कंटेंट यहाँ पे जब लिखना है, जब आप बढ़िया से डिजाइन करिएगा। अभी चूंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि बस अभी मैं आपको डेमो के लिए बता रहा हूँ, तो अभी जो आप जब भी आप ठीक है लिखिएगा ना, आ, हम लोग एक वेबसाइट है, हम लोग उस वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं, ठीक है, लिप्यूशम, ठीक है। इस वेबसाइट से क्या गाइस कि हम लोग कंटेंट जो है कंटेंट को कॉपी पेस्ट कर लेंगे अपना फटाफट, ठीक है। ओके चलिए हम लोग यहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, हमें कितना क्या है कंटेंट चाहिए होगा, ठीक है, बस डेमो के लिए एक बार हम लोगों ने कॉपी कर लिया और यहाँ पे हम लोग कर लेते हैं इसको पेस्ट। ओके चलिए ये हमारा हो गया पेस्ट। अब हमें इसमें कैसे किस तरह डिजाइन करना है आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। ओके अब ये हमारा डिजाइन हो गया। अब हमें यहाँ पे ये हो गया और ये हमने नेक्स्ट कर दिया, ठीक है। अब हमें नेक्स्ट कुछ और भी किसी तरह कॉन्टेक्ट ऐड करते जाना है, ठीक है, और किसी तरह हमें कुछ और भी ऐड करना है जाना है, ठीक है। इस अब क्या करते हैं हम इसको, इसको कॉपी करते हैं। अब हमें क्या करना है गाइस कि हमने ऑलरेडी ये बोल्ड में है, ठीक है। अब हमें इसको पैराग्राफ्स ना करके करते हैं टैग में, ठीक है, हेडिंग में डालते हैं। हमें क्या देना है यहाँ पे, जो भी देना चाहते हो आप दीजिए। ओके अब मैंने इसको क्या डाल दिया, हेडिंग डाल दिया। अब ये हेडिंग कौन सा है, एच टू है, H three, H five, H six, जो भी आप चूज कर ले।
ठीक है। अच्छा, जिन्होंने एच टी एम एल वगैरह के थोड़ी बहुत कोडिंग की होगी उनको तो समझ में आता होगा, जिन्होंने बिल्कुल भी अगर प्रोग्रामिंग नहीं किया होगा उनको थोड़ा सा परेशानी होगी, उनके लिए मैं थोड़ा सा हिंट देना चाहूंगा। लेकिन गाइस आपको इतना मैं बता दूं, अगर आप WordPress सीखना चाहते भी हैं तो कम से कम आपको H T M L, C S S की नॉर्मल जो होती है ना बेसिक आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। बहुत ज्यादा कोडिंग की जरूरत नहीं, बहुत नॉर्मली, लेकिन कम से कम बेसिक आपको समझ में तो आना ही चाहिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एच वन, एच वन का मतलब सबसे बड़ा हो गया, ठीक है। एच वन का मतलब बड़ा है, और जितना, जितना नंबर आपका बढ़ता जाएगा आपकी जो टेक्स्ट की जो साइज है वो छोटी होती जाएगी। जैसे अगर एच थ्री है तो एच थ्री उससे छोटा होगा, एच फोर उससे छोटा होगा, एच सिक्स उससे छोटा होगा, मतलब इस तरह से ये सब कुछ छोटा छोटा होता चला जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं। ओके गाइस, ये हमने हेडिंग डाल दिया। अभी अच्छा, अभी हमें हेडिंग क्या देना था, अभी आप लोगों को एक बात नहीं समझ में आई होगी कि हमें हेडिंग देना था नहीं, हमें हेडिंग क्या देना था, हमें बस हेडिंग देना था इस चीज को। ओके, अगर हमें सिर्फ और सिर्फ हेडिंग इस चीज को देना है तो हम लोग यहाँ पे ऐसे करेंगे, इसको स्पेस देंगे और इसके बाद यहाँ पे ले आएंगे और फिर इसको एच टू कर देंगे और यहाँ पे फिर पैरा, सॉरी गाइस हम लोगों ने उल्टा कर दिया, ये हो गया हमारा। हमें यहाँ पे क्या देना है, हमें यहाँ पे देना है पैराग्राफ, ठीक है। और हमें यहाँ पे ये हो गया हमारा एच टू हेडिंग, ठीक है। अब हमें इसको लाना कहाँ है, बीच में लाना, हम लोग इसको बीच में ला देंगे। ओके गाइस, ये हमारा रेडी हो गया। ये हमारा वर्ड, ये क्या है, हमारा होम पेज। होम पेज बोले तो एक पेज हमारा तैयार हो गया। बट गाइस इसमें अच्छा एक चीज आप लोगों को थोड़ा सा परेशानी होती होगी यार कि यहाँ पे आपको हर एक चीज का अट्रैक्टिव लुक नहीं मिल पाएगा, है ना। समस्या ये आ रही है कि अच्छा अभी आप हम लोग इसको प्रीव्यू करके भी देख लेंगे, ठीक है। अभी हम लोग इसको प्रीव्यू भी कर लेते हैं कैसा दिखेगा ये पेज। ओके सॉरी गाइस, ये यहाँ पे ओके यहाँ पे दिख नहीं रहा है। अच्छा चलिए कोई बात नहीं, हम लोग और कोई तरीका देख लेते हैं। पेज पे आते हैं, यहाँ पर मान लिंक पे आते हैं और यहाँ अच्छा यहाँ के बारे में मैं आपको बता दूं इन सब चीजों के बारे में कैटेगरी में क्या क्या दिखेगा। देखिए अगर यहाँ पे प्रमाण लिंक जो है, प्रमाण लिंक में आप क्या है ना कि यहाँ पे अपना स्लैक्स, जैसे स्लैक्स बोले तो अभी जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये मैंने न्यू टैब में इसको ओपन कर दिया है। अब ये देखिए, ये गाइस ये हमारी वेबसाइट शो कर रही है। ओके, तो अभी हम लोगों ने जो लिखा था वो कौन ओके गाइस यहाँ पे आ गया हमारा। ओके, अब ये कुछ इस तरह से इसकी, सॉरी गाइस, ये क्या है ना कि होम पेज का यहाँ पे इसका दिखने का इसका रीजन ये है कि यहाँ पे सेटअप ही कुछ इस तरह से किया गया है कि यहाँ पे आपका जो होम पेज है, मतलब होम पेज के नीचे ये पेज दिखेगा, मतलब ये सब ऊपर तो दिखेगा ही दिखेगा, उसके जस्ट नीचे कोई पेज दिखेगा, ठीक है। इन्होंने इसको कुछ इस तरह से डिजाइन ही किया गया है, ठीक है। ये सब कुछ हम लोग चेंज कर लेंगे, टेंशन मत लीजिए, हर एक चीज मैं आपको बताऊंगा, चेंज करके बताऊंगा। ओके, निश्चिंत रहिए आप।
ओके, अच्छा, तो मैं क्या बता रहा था आपको कि होम डेमो यहाँ पे स्लैक्स, इसे बोलते हैं स्लैक्स। अभी स्लैक्स को हमें चेंज करना है, जैसे अगर मैं होम डेमो की जगह मैं दे देता हूँ डैश वन, ओके, मैं डैश वन दे दूंगा तो अभी क्या है, इसको मैंने अपडेट किया, अब ये डैश वन ले लेगा। ओके, अभी मैं इसको देखिए रिफ्रेश करता हूँ, यहाँ पे देखिए नीचे कुछ नहीं आएगा ऑप्शन, ठीक है। या तो अगर यहाँ पे अगर स्लैग अगर आप वन हटाते हैं तो यहाँ पे ऑप्शन में कुछ नहीं आएगा, ठीक है, या तो ऑप्शन में कुछ नहीं आएगा, नहीं तो फिर आपको ये ऑटोमेटिक ये ले लेगा अपना, ठीक है। अब ये, ये चीज आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गई, लेकिन आप हमेशा कोशिश ये करिए कि हमेशा इसको हटा के रखिए, ठीक है। यहाँ पे जो होम डेमो लिखा है उसी का ही स्लैग ऑटोमेटिक ये ले ले। जैसे स्लैग को हटाएंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिक जो यहाँ पे टाइटल होगा उस टाइटल का स्लैग बन जाएगा। अब स्लैग बनने के बाद अब क्या है कि यहाँ पे फीचर इमेज, फीचर इमेज में क्या हुआ, फीचर इमेज में क्या हुआ गाइस, जो फीचर्ड इमेज होता है ना गाइस, इसमें क्या होता है कि आप कोई भी पिक्चर ऐड कर सकते हैं। जैसे आपका ये जो पेज है, इस पेज के लिए क्या आप पिक्चर ऐड करना चाहते हैं। जैसे मैं आपको सपोज that मैं आपको यहाँ पे बना देता हूँ, ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ अभी। यहाँ पे आइए, ये देखिए आप, अभी आपने यहाँ पे देखा, अभी मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, मैं दिखाता हूँ आपको ये, तो एक मिनट गाइस, चलिए। सो गाइस अभी यहाँ पे पिक्चर पे डालने के बाद ये नहीं ले रहा है, ओके, तो अभी लगता है हम लोग यहाँ पे ऐड नहीं कर सकते पिक्चर। उसका रीजन शायद ये होगा कि यहाँ पे ये पेज के लिए अलाउ नहीं होगा कि आप इसमें कोई फीचर्ड इमेज लगा सकते हैं। ओके, चलिए इसको मैं करता हूँ यहाँ से रिफ्रेश। ओके, अभी तक इसने नहीं लिया है, फिर हम लोग ओपन करके देखते हैं। सो गाइस उसका रीजन ये था क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे स्लैग वन लगाया था और स्लैग वन पे कुछ भी नहीं है। ओके, तो हम लोग फिर से फीचर इमेज लगाते हैं। जैसे मैं यहाँ पे पिक्चर लगा लेता हूँ, एक मैंने पिक्चर लगा लिया, ठीक, और यहाँ पे कर देते हैं हम लोग इसको अपडेट। अपडेट करने के बाद गाइज हम लोग करते हैं इसको रिफ्रेश और हम लोग अब नीचे आते हैं और देखिए ये आपका यहाँ पे फीचर्ड इमेज लग गया है, ठीक है। आप जब भी पेज डिजाइन करेंगे आपको कुछ इस तरह से ये दिखेगा, ठीक है। अच्छा, ये चीजें हो गई, ये चीजें समझ में आ गई आपको। मेरे ख्याल से पेज कैसे बनती है, क्या बनता है, ये तो आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन अब सबसे बड़ी बात और सबसे बड़ी चीज ये पड़ती है कि ये जो पेज है कम से कम मुझे यहाँ के लिस्ट में दिखना चाहिए, ठीक है। प्रॉब्लम ये आती है, ओके, उसके लिए निश्चिंत रहिए, वो हो जाएगा, मैं आपको बताऊंगा उसका कैसे क्या रीजन है और कैसे वहां पे वो शो करेगा, ठीक है। यहाँ पे एक बार इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। हम लोगों ने होम डेमो करके एक पेज तैयार कर दिया, ओके। चलिए गाइस ये आपका क्लियर हो गया। अच्छा, अब नेक्स्ट हमने क्या करना है, अब गाइस ये जो पेज है ना, हम लोग फटाफट इसको ऐड कर लेते हैं आपके अपने menu बार में, ठीक है। हम लोग अपने मेनू में ऐड कर लेते हैं। चलिए हम लोग होम डेमो का जो पेज है मैं इसको ऐड कर लेता हूँ अपने menu बार में। चलिए मैंने इसको सेव कर दिया और ये हो गया सेव।
चलिए अब हम लोग पेज को अपने रिफ्रेश करते हैं और देखते हैं कि क्या होम मेनू बार का होम डेमो का आ गया, ठीक है। होम डेमो पे ही ये ओपन है, ठीक। ओके गाइस, चलिए ये क्लियर हो गया आपको। अब गाइस अब हमें क्या करना है कि आप लोगों को भी ये चीज डाउट होगा कि ये सब सारी चीज शो कर रही है, टेंशन मत लीजिए, मैं सब बता दूंगा, उसके लिए हम निश्चिंत रहिएगा। अभी हमारा मेन फोकस है पेज को क्रिएट करना, पेज को डिजाइन करना, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले अभी हम लोग यहाँ पे पेज को डिजाइन कर लेते हैं। सबसे पहले एक प्लगइन्स इंस्टॉल कर लेते हैं। ओके, तो हम लोग यहाँ पे करते हैं प्लगइन्स का जो नाम है elementor लिख देते हैं। क्या लिखते हैं? elementor. elementor लिखने के बाद अब ये देखिए यहाँ पे elementor लिखने के बाद आपको एक प्लगइन्स आ जाएगा, ठीक है। गाइस ये सबसे पॉपुलर है, सबसे ज्यादा पॉपुलर वेबसाइट, किसी भी वेबसाइट को, किसी भी पेज बिल्डर सबसे ज्यादा ये ही पॉपुलर है, ठीक है। ये सबसे ज्यादा पॉपुलर है। हालांकि इसका पेड और फ्री वर्जन दोनों आता है। पेड वर्जन जब आप लेंगे तो इसमें बहुत सारे आपको एक्स्ट्रा फीचर्स मिलते हैं, लेकिन फ्री वाले में कम फीचर्स मिलते हैं। लेकिन गाइस हम लोग यहाँ पे कुछ फ्री वाले का ही यूज करके कुछ बेहतर, कुछ हद तक बेहतरीन लुक देंगे, ठीक है। उसके लिए उसके लिए गाइस हम लोग कुछ और भी एक्स्ट्रा थीम का यूज करेंगे, लेकिन मैं आपको बताता हूँ सब कुछ धीरे धीरे। चलिए हम लोग एक्टिव कर लेते हैं इसको। एक्टिव कर लिया। अब हमारा क्या यहाँ बोला है, create your first page. First time आपने इसको इंस्टॉल किया है तो यहाँ पे क्रिएट योर फर्स्ट पेज बोलेगा, ठीक। ओके, elementor को इंस्टॉल करने के बाद आपको तुरंत उसकी सेटिंग में जाना चाहिए और वहां पे सेटिंग में जाने जाने के बाद आपको फटाफट उसकी सेटिंग को सेटअप कर लेना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए पोस्ट टाइप, अब इस यहाँ पे आपने जिस जिस पेज पे टिक कर दिया, ठीक है, अगर आपने जिस भी पेज पे जिस यहाँ पे जितने भी ऑप्शन है, अब जितने भी प्लगइन्स या तो जो भी चीज इंस्टॉल करेंगे, जितने थीम इंस्टॉल करेंगे, उसके हिसाब से ये ऑप्शन यहाँ पे बढ़ता चला जाएगा। यहाँ पे जिस जिस चीज पे आप टिक लगा देंगे उस चीज को आप एज ए elementor के elementor के थ्रू उसकी पेज को डिजाइन कर सकते हैं। जैसे पोस्ट वाला जो है, बोले तो ब्लॉग, ब्लॉग का जितना भी पेज बनेगा जो कि पोस्ट के थ्रू बनता है, उसको भी हम लोग elementor के थ्रू डिजाइन कर सकते हैं। उसके लिए हम अलाउ करते हैं, यहाँ पे हमने टिक लगा दिया, अलाउ है। ओके, अगर पेज के लिए हमें elementor के थ्रू डिजाइन करना है, ठीक है, elementor से हमें पेज डिजाइन करना है, तो पेज के लिए हमने यहाँ पे टिक लगा के रखा है, ये चीज हो गया। ओके, यहाँ पे सारी चीजें सही है। ओके, डिसेबल डिफॉल्ट कलर, अगर आप यहाँ पे चाहें तो डिसेबल कर सकते हैं डिफॉल्ट कलर, और जो ऑटोमेटिक जो आपके थीम का कलर होगा वो ऑटोमेटिक चूज कर लेगा। लेकिन हम लोग ऐसा नहीं करते हैं, क्योंकि डिफॉल्ट कलर इसलिए नहीं चूज करते हैं क्योंकि हमें अपने हिसाब से भी कलर को मैनेज करना हो सकता है गाइस। ओके, हमने elementor से कुछ कोई भी वेबसाइट बनाई, उस वेबसाइट को क्यों ना अपने मन मुताबिक फॉन्ट कलर कुछ भी चेंज कर सकते हैं। ओके, चलिए स्टाइल में चेक कर लेते हैं। स्टाइल में सब कुछ सही है, ठीक है। Looking for style setting, okay, यहाँ पे आपको कोई भी एक्स्ट्रा कोई ऐसी फीचर्स नहीं मिल रही है जो कि प्रॉब्लम करेगा, ठीक है।
ओके, यहाँ पे क्या है, स्विच एडिटर लोडर मोड, ठीक है, इसको डिसेबल रहने दीजिए। बाकी की चीजें आप इसी तरह रहने दीजिए, इसमें कोई भी हमें छेड़छाड़ की भी आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। ओके, ठीक, अभी सेटिंग हमारा सेटअप हो चुका है। और सबसे पहले आपको मैं elementor इंस्टॉल जब हो चुका है तो मैं आपको इसके टेम्पलेट के बारे में भी बता देना चाहूंगा। यहाँ पे देखिए टेम्पलेट पे ऑप्शन में क्या मिलता है गाइस, आप चाहें तो कहीं से भी अगर किसी भी दूसरी कोई वेबसाइट है उस वेबसाइट से टेम्पलेट को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे अगर उसका आपको आपके पास उस वेबसाइट का लॉगिन आईडी पासवर्ड है तो आप वहां से एक्सपोर्ट करके यहाँ पे लाके इंपोर्ट कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे इंपोर्ट का ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है। तो हम लोग ऐसा काम कर सकते हैं, ओके, elementor के थ्रू। ओके, और हम लोग चाहें तो अपना एक डिजाइन बना के सेव कर दें, ठीक है। एक डिजाइन हमने बनाया, पूरा कंटेंट वगैरह लिख दिया, अब उसको हम लोग सेव कर देंगे। अब अपने मन मुताबिक गाइस हम लोग जहां चाहें वहां पे इसको पेस्ट करा सकते हैं, ठीक है। अगर हमारा मन कर रहा है, जहां भी मन कर रहा है हमारा, हम वहां पे अपने मन मुताबिक उसको पेस्ट करा देंगे, उसको वहां पे रख देंगे उस सेव टेम्पलेट को, ठीक है। यहाँ से हम बोले तो अपना एक टेम्पलेट डिजाइन कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए, और यहाँ पे अब टेम्पलेट डिजाइन करना पता आ गया आपको। Theme बिल्डर्स में क्या है कि आप कौन कौन सा Theme बिल्डर करना है, फुटर, हेडर, ठीक है, या तो सिंगल कोई पेज। तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट कुछ पेज आपको बने बनाए हुए मिल जाते हैं, ठीक है, लेकिन ये ओनली केवल और केवल प्रो फीचर्स के लिए, ठीक है। हमें प्रो फीचर्स हमारे पास है नहीं, ठीक है, हम कोई पैसा नहीं खर्च करना चाहते हैं, इसलिए हम इसको स्किप करेंगे, ओके। और टेम्पलेट में, और इसमें टेम्पलेट में क्या मिलता है, Theme बिल्डर के बाद लैंडिंग पेज, लैंडिंग पेज बना सकते हैं, पॉपअप पेज बना सकते हैं, ऐड न्यू कैटेगरी, ठीक है, ये सारी चीजें आप बना सकते हैं, डिजाइन कर सकते हैं, ओके। चलिए अब नेक्स्ट हमारा काम आता है पेज पे। चलिए ये पेज पे हम लोग डिजाइन करने से पहले हम लोग एक कस्टमाइज ऑप्शन पे चले जाते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि क्या ये जो थीम है क्या हमें कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स ऐसा देता है जिसके थ्रू गाइस हम लोग यहाँ पे जो अपना होम डेमो का है इसको हटा सकते हैं। अगर इसको हम लोग हटा देंगे तो गाइस तो ये थोड़ा आसानी हो जाएगा हमें और थोड़ा सा अच्छा बना, हम लोग अपने ही पेज को बना पाएंगे, ठीक है गाइस, थोड़ा सा इजी वे में, ओके। तो अभी हम लोग यहाँ पे देखते हैं थीम ऑप्शन में क्या क्या ऑप्शन एक्स्ट्रा मिल जाता है। अगर मिल जाता है तो ठीक है, नहीं मिलता तब पर भी देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले का जो हेडर है ऑप्शन वाला है गाइस, ओके, यहाँ पे हेडर ऑप्शन पे जाते हैं, शो साइट टाइटल, लॉगिन, ये हटा के देखते हैं शायद कुछ आ जाए, ओके। सो अभी भी यहाँ पे ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं मिल रहा है हमें। चलिए हम लोगों ने यहाँ पे ओपन कर लिया है, okay guys. So front page, ये चीज हर जगह अप्लाई हो रही है, तो अभी हम लोग यहाँ पे इसको देखते हैं कहीं से भी कुछ भी इसका जुगाड़।
अब गाइस यहाँ पे आप एक चीज देखिएगा, front page main widget, हम लोग क्या करते हैं ना, इसको डिलीट ही मार देते हैं सीधा। इसके लिए चलिए कोई और उपाय देखते हैं। ओके गाइस, तो हम लोग इसको डिलीट ही मार देते हैं। ओके, हम लोग यहाँ से करते हैं इसको डिलीट और यहाँ से भी करते हैं इसको डिलीट। चलिए अब भाई जैसे हम लोगों ने यहाँ पे डिलीट किया और आप देख सकते हैं आपका ये पेज आपको दिखना शुरू हो गया, ठीक है। लेकिन आपको होम पेज पे भी कुछ देखिए, आपका होम पेज यहाँ पे सही दिख रहा है और यहाँ पे जो बाकी जो चीजें हैं अब यहाँ पे पेज आपका दिखना शुरू हो गया। चलिए गाइस, इतने से ही हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। ओके, अब फटाफट हम लोग पेज पे आते हैं और यहाँ पे हम लोग एडिट के ऑप्शन पे फिर से क्लिक करते हैं और फिर से इस पेज को डिजाइन करना शुरू करते हैं, फिर से एडिट करना शुरू करते हैं। लेकिन इस बार जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो पेज है हम लोग सिंपली यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स हमें नहीं मिलता है, बहुत सारा एक्स्ट्रा फीचर्स भी हमें नहीं मिल पाता, बहुत सारी नई नई चीजें हम लोग एडिट नहीं कर पा रहे हैं, बना नहीं पा रहे हैं। उसका रीजन ये है कि लिमिटेड चीजें, उसका रीजन ये है कि WordPress की लिमिटेड फीचर्स, इसीलिए हम लोगों ने एक एक्स्ट्रा थीम इंस्टॉल किया है जिसका नाम था elementor. अब elementor की मदद से हम लोग पेज को और भी बेहतरीन लुक से डिजाइन करेंगे। अभी आप जो KAMALDNP की जो वेबसाइट देख रहे हैं, जो इसका होम पेज है गाइस, ये भी WordPress पे ही बनी वेबसाइट है और जिसको मैंने खुद ही डिजाइन किया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो गाइस ये सारे कुछ ना कुछ नए फीचर्स ये सब के सब elementor से ही डिजाइन किए हुए हैं, ठीक है। तो आप भी इस तरह से कुछ फीचर्स वगैरह ये सारे कुछ डिजाइन कर सकते हैं आप अपने मन मुताबिक, ठीक है। चलिए तो अभी मैं फटाक से क्या करता हूँ, हम लोग एडिट विथ elementor, elementor पे हम लोग क्लिक कर देंगे। तो हम लोग क्यों ना एक बार इस पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं, ठीक है। हम लोगों ने पेज को रिफ्रेश किया, अब ये पूरी तरह से हमारा पेज है, ठीक है। इस पे हमारा कोई भी एक्स्ट्रा चीज नहीं आ रहा। अभी ये जो साइड में आ रहा है इसको भी जस्ट तुरंत हम लोग हटा देंगे, उसके लिए निश्चिंत रहिए आप। अभी मैं दिखाता हूँ कैसे। ये अब हमारा टोटल पेज है, हम लोगों ने यहाँ पे फीचर्स पेज ऐड कर दिया है। फीचर्स का जो पेज है ऐड करने के बाद आपको इस तरह से ऑप्शन दिख रहा है। लेकिन आप एक चीज का ध्यान रखिएगा कि कभी भी हमेशा फीचर्ड जो इमेज होता है, कोशिश करिएगा इस कि आप हमेशा इसे ब्लॉग में अथवा ऐड कीजिए, आप इसको पेज में मत ऐड कीजिए। जैसे कि मैं अब ये मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा और हम लोग कर देंगे इस फीचर्ड इमेज को डिलीट। ओके, कभी भी पेज में आप फीचर्ड इमेज को मत ऐड कीजिए। ओके, हालांकि मैंने आपको यहाँ पे दिखाने के लिए मैंने आपको बता दिया, लेकिन हमें कभी भी फीचर्ड इमेज को ऐड नहीं करना होता है। उसका रीजन क्या है मैं आपको बता दूं, क्योंकि गाइस जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं आपका ये होम पेज है, ठीक है, सॉरी आपका ये डेमो पेज है। अभी आप एक पेज डिजाइन कर रहे हैं, इस पेज में आप ये ध्यान से देखो, आप अभी ये पेज, अभी ये इमेज आ गया, अभी इमेज की साइज गाइस फिक्स है और आप इसको एडिट वगैरह भी अपने मन मुताबिक नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये फीचर्ड इमेज है तो ये फिक्स है। अभी इस इमेज को आप कहीं भी हिला डुला नहीं सकते। तो ऐसे में गाइस आपका जो डिजाइनिंग होगा उस डिजाइनिंग को बेकार करेगा। इसलिए कभी भी पेज को अपना फीचर्ड इमेज को इसमें मत लगाइए, खाली पोस्ट में, हाँ पोस्ट में कंफर्म लगाइए। हर एक पोस्ट में कोशिश करिए कि जितने भी पोस्ट लिखिए, आप जितने भी ब्लॉग लिखिए, तो उसमें आप इमेज तो लगाइए ही लगाइए, कंफर्म रखिए उसको, ठीक है। विदाउट इमेज के आप ब्लॉग मत लिखिए। ओके, चलिए ये अपडेट मैंने कर दिया, ये अपडेट हो गया हमारा। ओके, चलिए, जैसे अपडेट हुआ मैंने यहाँ पे रिफ्रेश किया और इसको हम लोग अपडेट कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, ये हमारा अपडेट हो गया। अब बात आती है स्लाइडर्स को, क्योंकि हमारा पेज है तो पेज हमेशा फुल में होना चाहिए, ठीक है। उसमें कोई स्लाइडर्स वगैरह, उसमें कोई साइड बार वगैरह नहीं होना चाहिए, खाली सिर्फ और सिर्फ ब्लॉग में रखिए साइड बार, ठीक है। ब्लॉग में आप साइड बार रख सकते हैं, लेकिन पेज में मत रखिए साइड बार। उसके लिए क्या करिए आप, सबसे पहले आप elementor खोले ही हैं तो यहाँ सेटिंग में चले जाइए और यहाँ पे पेज लेआउट पे डिफॉल्ट कर, डिफॉल्ट ऑप्शन बाय डिफॉल्ट होता है, बाय डिफॉल्ट डिफॉल्ट का ऑप्शन चूज होता है इसमें। तो अभी हम लोग क्या करते हैं, elementor फुल विथ कर लेते हैं। Elementor फुल विथ करेंगे और ये पूरी तरह से पेज हमारा फुल्ली आ चुका है। ओके, चलिए ये हो गया हमारा पेज। अब गाइस हमें यहाँ पे सब कुछ स्टार्ट करना है और लिखना, पढ़ना और डिजाइनिंग करना शुरू कर देना है। आपको हर एक चीज काट देता हूँ यहाँ से, ठीक है। अभी आपका ये पेज क्लियर हो गया, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा सा elementor समझा देता हूँ कि elementor पे कैसे करना क्या है, काम क्या कैसे करना होता है। ओके, चलिए अब क्या है, फर्स्ट फर्स्ट ऑफ ऑल आपने वेबसाइट खोला, वेबसाइट ओपन किया और आप एक नया पेज डिजाइन करने आते हैं, ठीक है। तो मैं नया पेज डिजाइन करने के लिए क्या करते हैं, आप यहाँ पे आएंगे, अपना टाइटल देंगे, अपडेट करेंगे। अपडेट करने के बाद एडिट विथ elementor पे क्लिक करेंगे और आपको कुछ इस तरह से पेज पे आप ऑप्शन पे चले आएंगे। ओके, तो सबसे पहला काम क्या होता है, आपको अपना होम बनाना है। क्या बनाना है, होम पेज। अब गाइस किसी भी वेबसाइट के लिए सबसे ज्यादा टफ और सबसे बेहतरीन जो पेज बनाया जाता है वो होम पेज का ही है। सबसे टफ इसलिए होता है क्योंकि इसमें आपको वक्त और आपकी क्रिएटिविटी दिख शो होती है, ठीक है। आपकी क्रिएटिविटी कैसी है, क्या आप सोच पाते हो, वो सारी चीजें यहाँ पे शो होंगी। ओके, चलिए तो हम लोग सबसे पहले होम पेज को डिजाइन करने से पहले सबसे पहला काम होता है हमारा कि हम लोग इसमें कैसे इसको ऐड करते हैं और ये आप सब ऑप्शन क्या है हम लोग ये जानने वाले हैं। सबसे पहले इस सेटिंग पे अगर चले जाते हैं आप, तो सेटिंग पे जाने के बाद इस पेज के लेआउट को चेंज कर सकते हैं। ये पेज का कैसे शो करना चाहिए, जैसे कि अगर अब यहाँ पे पेज का जो टाइटल है आप यहाँ से ये भी चेंज कर सकते हैं। पेज जो आपका पेज है उसको क्या पब्लिश करना चाहते हैं, प्राइवेट करना चाहते हैं, या तो अभी मैं इसको अभी अंडर रिव्यू में रखना चाहता हूँ, ठीक है, पेंडिंग प्रीव्यू कर सकते हैं, ड्रॉप में डाल सकते हैं, ठीक है, ये सारी चीजें यहाँ पे कर सकते हैं। फीचर्ड इमेज का ऑप्शन भी यहाँ पे सब कुछ लगा सकते हैं। लगभग सारे फीचर्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। और आप चाहें तो ये जो टाइटल इसको हिडन भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे कोई टाइटल शो होगा तो उसको आप हिडन कर सकते हैं, ओके। लेकिन अभी यहाँ पे इस थीम में अलाउ नहीं है और यहाँ पे हमें ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं दिख रहा है, इसलिए हमें यहाँ पे हिडन का हिडन करने की जरूरत भी नहीं है, ओके। अब आती है पेज लेआउट के बारे में।
इसमें बाय डिफॉल्ट करेंगे तो आपको साइड बार ऑप्शन मिल ही जाता है। उसके बाद है elementor कैनवास। Elementor कैनवास में कैनवास में क्या होगा इस ये सब कुछ हट जाएगा, एकदम सादा पेज मिल जाएगा। जैसे मैं आपको दिखाऊं एकदम सादा मिल जाएगा। अब इसके बाद एकदम सादा मिलने के बाद क्या ना, आप एकदम बेहतरीन ढंग से आप इसमें चाहें तो पूरा का पूरा अपना खुद का यहाँ पे आप हेडर फुटर सब कुछ डिजाइन कर दीजिए। एक पेज में पूरा का पूरा अपने मन से पूरा का पूरा डिजाइन कर लीजिए पेज, ठीक है। हेडर फुटर सब कुछ अपने मन मुताबिक डिजाइन कीजिए, ओके। ये होता है सेटिंग में। अब दूसरा आता है Elementor with full width. Full width में अभी मैंने आपको दिखाया, फुल विड्थ में क्या मिलेगा आपको कि आपका हेडर तो होगा, ठीक है, फुटर भी शो करेगा, लेकिन आपके बीच में जो आ, आपका बोले तो बॉडी वाला जो चीज है, इसको बॉडी बोलते हैं, ये जो बॉडी है इस बॉडी को पूरी तरह से फुल पेज मिलेगा, पूरी तरह से फुल्ली कंटेंट आप इसमें लिख सकते हैं, फुल कंटेंट लिख सकते हैं, यहाँ पे पूरा ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। अब उसके बाद तीसरा ऑप्शन आता है थीम का, ठीक है। अब थीम में क्या होगा, इसके थीम के मुताबिक अगर थीम में थीम में अगर ये चीज होगा कि नहीं पेज में साइड बार्स नहीं होगा, ठीक है, तो साइड बार यहाँ पे शो नहीं करेगा। लेकिन अगर थीम में ये इंक्लूड होगा कि नहीं साइड बार शो करना चाहिए तो साइड बार शो करेगा, ठीक है। ये ऑटोमेटिक थीम के मुताबिक अपना ये ले लेगा। उसके बाद आता है मैगजीन। मैगजीन का ऑप्शन भी यहाँ पे इसलिए दे रहा है क्योंकि ये थीम की वजह से ही दे रहा है। अगर थीम में आ, क्योंकि जो थीम है गाइस जो आप लोगों ने इंस्टॉल किया इस थीम को, इस थीम में का काम ही है कि मैगजीन को दिखाना या तो मैगजीन वाले मैगजीन जैसी वेबसाइट को डिजाइन करना। तो यहाँ पे मैगजीन जैसी पूरी की पूरी फीचर्स यहाँ पे आ जाएंगे। लेकिन अभी हमें यहाँ पे बाय डिफॉल्ट क्या रख के रखना है, elementor विथ, ओके एक मिनट, फुल विथ। चलिए ये चीजें हो गई, इतना क्लियर है, ओके। सेटिंग समझ में आ गया, ओके। अब ये भी समझ में आ गया। अब दूसरा ऑप्शन आता है इसके जस्ट बगल में नेविगेटर। नेविगेटर में क्या होता है कि अगर आप यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे हालांकि ये फीचर्स आपको जो है ज्यादातर पेड प्रो वर्जन में मिलता है, ठीक है। अब यहाँ आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा, ठीक है, ओके। और दूसरी चीज गाइस, अभी तक हम लोगों ने यहाँ पे कोई पेज वगैरह कुछ ऐड नहीं किया। चलिए हम लोग एक बार फटाक से कुछ ऐड कर, ऐड कर लेते हैं, उसके बाद फिर देखते हैं कि क्या ऑप्शन मिल जाता है इसमें। चलिए हम लोगों ने यहाँ पे ऐड किया, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे नेविगेटर में क्या मिलेगा ना कि आपका ये जो कॉलम है सेक्शन है, ठीक है। अभी आपने ये जो किया, अभी ये अभी देखिएगा इस अभी अभी यहाँ पे इसको कैंसिल कीजिए। ये क्या आपका अभी यहाँ पे आपका कुछ भी नहीं है। अभी हम लोग यहाँ पे यहाँ सबसे पहले सेक्शन में जाएंगे, एक नया सेक्शन चूज करेंगे। सेक्शन चूज करेंगे यानी कि सिंगल सेक्शन होगा, डबल सेक्शन, ट्रिपल सेक्शन, कितने सारे सेक्शन लेना चाहते हैं आप, ठीक है। सबसे पहले हम लोग सिंगल सेक्शन यूज करेंगे, ये हमारा सेक्शन हो गया। अब इस सेक्शन के अंदर गाइस हमें क्या लेना है, हम लोग इस सेक्शन के अंदर अपना कोई भी कॉलम ऐड कर लेते हैं, ठीक है। कौन सा कॉलम ऐड करेंगे, यहाँ से हम लोग को ऑप्शन मिल जाता है। ओके, इतना क्लियर है? ओके डन। हमारे नेविगेटर में यही मिल जाता है। और हमारा नेविगेटर क्या आता है कि आपका ये जो कॉलम है वो शो करेगा, नहीं शो करेगा, कैसे शो करेगा, ठीक है, उसको एडिट करने का काम, उसको बनाने का काम, ये सारा काम ऊपर से अप अप डाउन करना है। अगर आपने तीन चार इसी तरह कर दिए हैं, जैसे अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, अभी मैं और एक दो कर दूं, ठीक है, मैंने आपको एक, चलिए मैं एक और टेक्स्ट ऐड कर देता हूँ, चलिए, और मैं इसमें थोड़ा सा डिफरेंट ला देता हूँ। ओके, नेविगेटर पे गए, हमें दो सेक्शन मिल गया, ठीक है। अब हमें इसको उठा के ऊपर करना है, तो अभी आप इसको उठा के ऊपर कर दीजिए, ऊपर आ गया, ठीक है। तो ये इस हिसाब से आप अपने हिसाब से इसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरी चीज यहाँ पे एक भी ध्यान देखिएगा कि ये दोनों जो है आपका एक ही सेक्शन के अंदर में आ गया, ठीक है। अगर आप चाहें तो एक ही सेक्शन के अंदर में भी इसको ला सकते हैं, लेकिन उसका दूसरा रीजन होता है, ठीक है। अभी आप यह देखिए, ये क्या कहेगा, इस आपका एक ही सेक्शन में आ गया, जो जो दोनों के दोनों जो टेक्स्ट थे आपके एक ही सेक्शन में चले आए। अभी आप चाहें तो इसको नीचे कर लीजिए, अभी और नीचे नहीं जा रहा है, ठीक है। चलिए अभी इसको मैं बताता हूँ आपको, ठीक है। ये चीज हमारी आ गई नेविगेटर में, ओके, क्लियर है, ओके, आगे बढ़ते हैं। चलिए अब उसके बाद आता है हिस्ट्री। हिस्ट्री में क्या ऑप्शन मिल जाता है? हिस्ट्री में गाइस आपको क्या मिलता है कि जस्ट अभी जैसे अभी अभी हम लोगों ने डिजाइन करना शुरू किया, अभी हम लोगों ने 10 मिनट पहले क्या शुरू किया, एक मिनट पहले क्या, आप कभी कभी पेज बनाते बनाते बहुत टाइम लग जाता है। अगर दो घंटे तीन घंटे पेज आपने बनाया है और गाइस ये ऑटोमेटिक एक बैकअप लेता रहता है अपना, ठीक है। आपने तुरंत जब तक आपने पेज को, अगर जब तक आप पेज को बंद नहीं कर देंगे, पेज से बाहर नहीं चलाएंगे, तब तक का ये पूरी की पूरी हिस्ट्री आपको दिखाएगा, ठीक है। ये तब तक पूरी हिस्ट्री दिखाएगा किस पेज पे आप कब थे। जैसे अगर मैं चाहूँ तो अभी तुरंत मैं यहाँ से स्विच कर जाऊँ और इमेज वाले ऑप्शन पे चला जाऊँ। देखिए उस समय अभी आज अभी अभी से कुछ टाइम पहले जो पाँच सेकंड या दस सेकंड बीस सेकंड पहले या दो से तीन मिनट पहले अभी हम लोगों ने कुछ इस तरह डिजाइन किया हुआ था, ठीक है। हिस्ट्री में जाके हम लोगों ने उस चीज को बैकअप ले लिया अपना, ठीक है। अगर आपसे कोई बाय मिस्टेक कोई चीज डिलीट हो जाती है तो इस तरह से आप बैकअप ले सकते हैं। लेकिन अब आपसे प्रॉब्लम ये आती है कि अगर गाइस प्रॉब्लम तब आएगी गाइस, अभी मैंने यहाँ से ये चीज डिलीट कर दी और मैंने पेज को भी बंद कर दिया है, ठीक है, क्योंकि ये तो हिस्ट्री तब डिलीट हो जाएगी, ये सारी की सारी हिस्ट्री जो है ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगी जैसे ही आपका आपने इस पेज को बंद किया। अगर मैं यहाँ से इस पेज को काट दूं तो ये हिस्ट्री ऑटोमेटिक कुछ टाइम में डिलीट हो जाएगी, ठीक है। अगर तुरंत डिलीट नहीं होती है, जैसे आप लॉग आउट करेंगे डिलीट हो जाएगी। तो गाइस जब डिलीट कर दिया आपने, सब कुछ डिलीट हो चुका है, तो आप कैसे उसको फिर से दोबारा रिकवर करना चाहेंगे? हो सकता है कि आपने बहुत टाइम पहले वो चीजें सही की हुआ, तो कभी कभी ऐसे जरूरत पड़ जाती है कि हमें पिछले टाइम में जो हम लोगों ने एडिट किया था उस चीज को हम लोग फिर से रिवाइज करके उसको चेक करके सही करना चाहते हैं। तो उसके लिए करना, उसके लिए ऑप्शन है रिवीजन का।
रिवीजन में चले जाएंगे तो आपको एक सेकेंड, दस मिनट, बीस मिनट, एक मिनट, दो मिनट पहले आपने जो भी चेंजिंग किया होगा वो सारे के सारे, ये बड़ा सा बड़ा होता है, लगभग पाँच दिन छह दिन का, हफ्ते हफ्ते भर का गाइस ये आपका बैकअप रखते हैं लेकिन, ठीक है, ये हफ्ते हफ्ते भर का आपका, आपका पूरा टोटल बैकअप रखा जाता है इसमें। ओके, आपने एक दिन पहले, दो दिन पहले क्या क्या चीजें आपने अपडेट की थी या तो क्या था अपडेट, आप उसको फिर से फिर से रिवाइज करना, करना चाहते हैं, फिर से उसको वापस लाना चाहते हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक, किसी भी एक ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है, इस पे या तो इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। जैसे अप्लाई पे क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक अप्लाई हो जाएगा आपका। ओके गाइस, चलिए ये चीज आपको क्लियर हो गई। अभी मैं इसको पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। चलिए ठीक है, अब इतना क्लियर हो गया। अब ये रिस्पॉन्सिव हो गया। अभी चलिए पेज के लेआउट को हम लोग फिर से चेंज कर लेते हैं, ठीक है। हम लोगों ने हिस्ट्री सीख लिया था, अब बात आती है रिस्पॉन्सिव मोड की। अच्छा, अगर आपका डेस्कटॉप मोड में जो सिस्टम, जो भी आपने ये पेज डिजाइन किया है, आपका डेस्कटॉप मोड में कुछ इस तरह से दिख रहा है, डेस्कटॉप मोड में बहुत अच्छा चल रहा है, लेकिन मोबाइल के मोड में ये सही चलेगा कि नहीं चलेगा, इसका कौन जिम्मेदार होगा, ये कैसे पता चलेगा? तो इसके लिए यहाँ पे elementor ने ऑप्शन दे रखा है, elementor पे क्लिक कीजिए और ये आपका किस तरह से दिखेगा मोबाइल में, ऑप्शन ऑटोमेटिक आपको पता चल जाएगा। ओके गाइस, यहाँ आप इसको फिर से बंद कर दीजिए आप। ओके चलिए, तो कुछ इस तरह से आपका ये दिखने वाला है। अब यहाँ पे टैब का भी ऑप्शन है कि टैब में कैसे दिखेगा, ओके, कंप्यूटर में कैसे दिखेगा, ये सारे ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं। अब वही ऑप्शन आता है यहाँ पे प्रीव्यू चेंज का। प्रीव्यू चेंज में क्या ना आपका कि आपने इस जो पेज को, ये पेज कैसे दिखे, दिखने में कैसे लगेगा आपको, तो यहाँ से प्रीव्यू चेंज पे क्लिक करेंगे और प्रीव्यू करके आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि आपका वेबसाइट जो है या तो आपका जो पेज है किस तरह से लुक में लगेगा, किस तरह से ये दिखेगा। यहाँ पे क्लिक करके आप ये चीज कर सकते हैं। अब मेन काम है हमारा कि सबसे पहले यहाँ पे ये जो ऑप्शन दिख रहा है इसको मैनेज कैसे करते हैं, इसका थोड़ा सा मैं फंक्शन समझा देना चाहूंगा ताकि आपको आसानी हो। सबसे पहले इसमें कभी भी हमेशा जब भी न्यू सेक्शन बनाइए तो अगर एक सेक्शन बना रहे हैं तो सिंगल सेक्शन लीजिए। अगर सिंगल सेक्शन ले लिया आपने, लेकिन अभी आप बाय मिस्टेक अभी आप चाहते हैं कि इसमें मैं डबल सेक्शन चाहते हैं तो इस, इस पे क्लिक कीजिए, ठीक है, सॉरी गाइस, इस पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे चाहिए इनर सेक्शन, इनर सेक्शन पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे इनर सेक्शन भी इसके अंदर डाल दीजिए, ठीक है। यहाँ पे दो चीजें, दो चीजों में ये डिवाइड हो चुका है, ओके। और ये सेक्शन के अंदर है, सेक्शन के अंदर है, क्या है सेक्शन के अंदर है, ठीक है। सेक्शन के अंदर के एक सेक्शन आपने बनाया, उस सेक्शन के अंदर एक और दो और अलग अलग सेक्शन डाल दिए आप, ठीक है।
और यहाँ पे आपने इस तरह से इसको चाहा अपने मन मुताबिक यहाँ पे इसको मैनेज कर सकते हैं। ओके, इसके अलावा भी अगर आप चाहें तो अभी आपका ये जो चीज़ है, ठीक है, अभी आप चाहें तो इस लेआउट को अपने मन मुताबिक भी चेंज कर सकते हैं। जैसे ये हमारा हो गया, ये हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे आइए स्ट्रक्चर में, स्ट्रक्चर में आने के बाद आपको 50% चाहिए, कितना तैंतीस छाछठ रखना है, छाछठ तैंतीस रखना है, कितना स्पेस आपको क्या चाहिए, आप अपने मन मुताबिक एक एक्यूरेसी के अनुसार आप अपने हिसाब से लेआउट तैयार कर सकते हैं, ठीक। अच्छा, अब इस सेक्शन को बढ़ाना घटाना ये भी किया जा सकता है। अगर सेक्शन को हमें लंबा चौड़ा करना है तो फुल ब्रीथ में लाना है तो हम लोग यहाँ पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। एडिट सेक्शन पे क्लिक करते हैं, इसको एडिट सेक्शन बोलते हैं। यहाँ पे क्लिक करते हैं और बॉक्स पे जाके यहाँ पे फुल ब्रीथ करते हैं। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट बॉक्स होता है, हम फुल ब्रीथ करेंगे और ये फुल ब्रीथ में आ चुका है, ठीक है। अब जो भी कंटेंट लिखेंगे हम लोग यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा शो करेगा, ठीक है। लेकिन जब अगर हम लोगों ने बॉक्स में किया था तो हम लोगों को इतना जो पैडिंग है वो बेकार जा रहा था, ठीक है। ये अपने हिसाब से है कि आप कितना करना चाहते हैं। लेकिन अभी भी ये पैडिंग यहाँ पे देखिए, ये पैडिंग खाली जा रही है, ये पैडिंग खाली जा रही है। अगर आपको इसको भी भरना है तो आप यहाँ पे स्ट्रेच सेक्शन पे क्लिक कर दीजिए और स्ट्रेच हो जाएगा, और स्ट्रेच होने के बाद ये पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा टच करने लगेगा, ठीक है। अब आपकी ये भी पैडिंग बेकार नहीं जाएगी। ओके, अभी आपकी जो आप चाहते हैं ये जो सेक्शन बनाया है, इस सेक्शन की हाइट को बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पे कर दीजिए और फिट टू स्क्रीन कर दीजिए और इसकी हाइट बढ़ जाएगी और ये टोटल बीच में आ जाएगा, ठीक है। ये टोटल गाइस सेंटर में आ जाएगा। अब इसमें आप जितना चाहें अपने हिसाब से अपना ये स्क्रीन को सेट, फिट, हाइट, ये सब कुछ अपने हिसाब से सब कुछ मैनेज कर सकते हैं। ओके, चलिए अभी हम लोग यहाँ पे बॉक्स कर लेते हैं, यहाँ पे स्ट्रेच को हटा देते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग सेक्शन के अंदर गाइस हम लोग जो एलिमेंट है, एलिमेंट को ऐड करना शुरू करेंगे। इन सबको क्या बोलते हैं? एलिमेंट। ये हमारे एलिमेंट है। एलिमेंट को ऐड करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, एडिट टेक्स्ट एडिटर पे क्लिक कर देते हैं या हेडिंग पे कर देते हैं। आपको क्या चाहिए, क्या ऐड करना है, डिपेंड ये करता है। हमें हेडिंग ऐड करनी है, सबसे पहले हम लोग हेडिंग कर लाते हैं और हेडिंग पे हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं न्यू वेबसाइट, ठीक है। न्यू वेबसाइट पे क्लिक करेंगे और हम लोगों ने इसको यहाँ पे बीचों बीच में रख दिया, सेंटर में रख दिया। ओके, ठीक। अब न्यू वेबसाइट हो गया गाइस। अब हम लोग यहाँ पे दो ऑप्शन लेंगे, ठीक है। और दो ऑप्शन में पहली फर्स्ट टाइम तो हम लोग पहले यहाँ पे एक इमेज जोड़ ऐड कर देते हैं। हम लोग यहाँ पे करते हैं एक इमेज, और इमेज ऐड करने के बाद हम लोग यहाँ पे करते हैं टेक्स्ट एडिटर। हम लोग यहाँ इमेज लगा, इमेज यहाँ पे लगा रहेगा और इसके बगल में हम लोग क्या लिखते हैं, कोई भी कोई टेक्स्ट। टेक्स्ट हमें कहाँ से कॉपी कर लेना है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि एज ए डेमो है तो हम लोग यहाँ से टेक्स्ट को कॉपी कर लेते हैं।
ओके, चलिए अभी ये जो टेक्स्ट है इस इमेज के अनुसार ही दिखना चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग इमेज को ऐड कर लेते हैं कि इमेज की साइज क्या है, होनी चाहिए, तो क्या है यहाँ पे, ठीक है। हम लोगों ने एक कोई इमेज लिया और यहाँ पे इमेज रख दिया। अब कोशिश कीजिए कि जो टेक्स्ट है आपका, एक टेक्स्ट जो है इस इमेज के अनुसार ही रहे, ठीक है। चलिए हम लोग इस टेक्स्ट को एक बार और कॉपी कर लेते हैं, थोड़ा सा और कंटेंट यहाँ पे लिखते हैं और हम लोग यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आते हैं और यहाँ फिर से आने के बाद इसको करते हैं पेस्ट। ओके, चलिए अब आपने ये चीज तो ऐड कर दी, लेकिन अब गाइस आपको चाहिए होगा कि इस जो इमेज है, इमेज के जस्ट बगल में यहाँ पे अगर आपको चाहिए कि यहाँ पे एक बटन भी ऐड हो जाए, ठीक है, एक बटन ऐड हो जाए जिससे कि कोई भी हमारी वेबसाइट पे क्लिक करे और अगले नेक्स्ट पेज पे पहुंच पहुंच जाए, ठीक है। कैसे पहुंचेगा, कैसे इसमें ऐड करेंगे, तो उसके लिए सबसे पहले प्रोडक्ट से आपको क्या करना है कि आप यहाँ पे जाएंगे, क्लिक करेंगे, एक मिनट, आप इसके लिए यहाँ पे जाते हैं, इस पे क्लिक करते हैं, ठीक है। ये जो आपको डॉट डॉट करके छह डॉट दिख रहे हैं, छह डॉट पे क्लिक कर दीजिए आप, ठीक है। छह डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको यहाँ पे सर्च करिए बटन, क्या सर्च कर देना है, बटन। बटन पे ऐसे सर्च करेंगे आपको यहाँ पे बटन मिल जाएगा और यहाँ पे बटन पे जाके यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। अभी क्या हो गया, आपका ये जो बटन है ऐड हो गया, ठीक है गाइस। ओके, मेरे ख्याल से आपको ये चीजें समझ आ रही होंगी। ओके, अब इस बटन को बना, बनाने के लिए सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, यहाँ पे बटन का जो टेक्स्ट है वो, वो चेंज करते हैं। हम लोग क्या लिखते हैं, लर्न मोर। लर्न मोर हम लोग कर लेते हैं और हमें ये जो हमारा है, ठीक है, यहाँ पे हम लोग कोई लिंक दे देते हैं। लिंक हम लोग क्या दे देंगे गाइस, हम लोग वो लिंक दे देंगे बिजनेस का, और यहाँ पे हम लोग चूज कर लेते हैं बिजनेस कैटेगरी, और यहाँ पे हम लोग आके पेस्ट कर देते हैं बिजनेस कैटेगरी और यहाँ पे करते हैं पेस्ट, ठीक है। अब इस पे कोई भी क्लिक करेगा तो कहाँ पहुंच जाएगा, बिजनेस कैटेगरी इस वाले पेज पे, ठीक है। चलिए अब ये जो आपका बटन है इसकी साइज क्या रखना चाहते हैं, मैं रखना चाहता हूँ मीडियम, थोड़ी सी बड़ी साइज रखना चाहता हूँ, ठीक है। अच्छा अब ये तो ऐड हो गया, लेकिन अब इस इमेज जो आपका है बटन, इसमें कोई ना कोई एक बोले तो एक आइकन चाहिए होगा। आइकन कहाँ से लिखेंगे, तो आइकन के लिए यहाँ पे जस्ट नीचे आप आइए, यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा आपको, ये देखिए नॉन अपलोड एस बी जी, और यहाँ हो गया आइकन लाइब्रेरी। आइकन लाइब्रेरी पे जाएंगे और यहाँ पे आप सर्च कर लीजिए एरो। एरो देखिए कहीं आपको मिल जाता है कि नहीं, ये मिल गया आपको एरो, और यहाँ पे क्लिक करते हैं इंसर्ट कर दीजिए, ये आपका एरो मिल गया। ओके गाइस, चलिए अब आइकन का पोजीशन क्या रखना चाहते हैं, बिफोर आफ्टर। मैंने क्या कर दिया, आफ्टर कर दिया। ओके चलिए अब आइकन की स्पेस क्या करना चाहते हैं, आइकन की कितनी दूरी रखनी चाहते रखना चाहते हैं आप। मैं आइकन को कम से कम इतना दूर रखना चाहूंगा, नहीं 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 नहीं, मैं थोड़ी सी दूरी बढ़ा देता हूँ और यहाँ पे मैंने नो पे क्लिक कर दिया। ओके अब गाइस ये जो आइकन है ना, ये जो बटन है, इसमें मैं चाहता हूँ पहले, अब अच्छा इतना आपने काम कर लिया, इतना कुछ बना लिया, अब इसको अपडेट कर देना आपको।
इस बात का आप हमेशा ध्यान रखेंगे कि आपको ये चीज क्या करना है, आपको हम सही कर लेना अपना, ठीक है, सही कर लिया आपने, ओके। चलिए अब नेक्स्ट क्या करना है, अब हमें ये जो बटन है ना, इस बटन को क्या कर देना है, एडिट कर देना है। एडिट कैसे करेंगे और उसको कैसे मैनेज कर लेंगे, हम लोग फटाफट इस पे जाते हैं और इस पे क्लिक किया, ऑलरेडी क्लिक है इस पे, हमें पहले कलर चेंज करना है और जब इस पे मैं कर्सर ले जाऊं अपना, तो ये क्या है, अपना रंग बदल दे। इसको क्या बोलते हैं गाइस, इसको बोलते हैं हावर। क्या बोलते हैं, अगर आप किसी भी नए चीज पे अपना माउस ले जाते हैं, जैसे मैं इस पे माउस अपना ले जा रहा हूँ, देखिए माउस ले जा रहा हूँ, इस पे रेड हो जा रहा है, इसको ये जो ऑटोमेटिक कलर चेंज क्या कर देता है, कर दे रहा है, इसको क्या बोलते हैं, हावर, ठीक है। ये सब चीजों का आप ध्यान रखते चलिए, ठीक है। चलिए अब हम लोग जाते हैं स्टाइल में। स्टाइल में जाने के बाद हमें सबसे पहले इसका कलर चेंज करना है। हमें लोग यहाँ पे आते हैं, टोपोग्राफी में क्या है, इसको हम लोग चेंज नहीं करने वाले। टोपोग्राफी हमें यहाँ पे इसका जो फॉन्ट वगैरह है वो सब चेंज कर सकते हैं, ठीक है, कैसा फॉन्ट रखना चाहते हैं, इसकी हाइट क्या रखना चाहते हैं, वो सब सारा कुछ। टेक्स्ट का कोई शेडो रखना चाहते हैं, टेक्स्ट का क्या कलर रखना चाहते हैं, टेक्स्ट में कोई शेडो रखना चाहते हैं, जैसे मैं यहाँ पे आ, मैं यहाँ पे कर देता हूँ इसको, चलिए रेड, मैंने आप इसको कर दिया रेड। और यहाँ पे देखिए एक मिनट, अब हम लोग यहाँ पे ब्लर कर लेते हैं और यहाँ पे ये, ठीक है, ये जो टेक्स्ट है इसका टेक्स्ट का शेडो आएगा, ठीक है, ओके। अब गाइस इस टेक्स्ट पे कोई हावर देना चाहते हैं, टेक्स्ट पे भी हावर, मतलब कि अगर टेक्स्ट पे जब कोई कर्सर ले जाए, जैसे अभी तो देखिए ये व्हाइट दिख रहा है ना, अभी मैं यहाँ पे जाता हूँ इसको हावर कर दूंगा तो ये जो टेक्स्ट का कलर है ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। अगर मैं कर देता हूँ यहाँ पे रेड कर देता हूँ, अगर मैं इस पे माउस ले आऊंगा तो देखिए रेड हो जाएगा, देखा आपने, मैं इस पे माउस ले आ रहा हूँ क्या, क्या हो जा रहा है ये रेड। लेकिन हमें क्या चाहिए, इसको कुछ नहीं करना है, हम लोग बाय डिफॉल्ट इसको जैसे है उसको ऐसे ही रहने देते हैं, ठीक है। ये चलिए ओके, ये हम लोगों ने हावर कर दिया तो हम लोगों इसको कर देते हैं, एक मिनट गाइस, चलिए हम लोगों ने यहाँ पे रिफ्रेश कर दिया और यहाँ पे रीसेट कर दिया और ये हो गया क्लिक, ठीक है। अभी हावर नहीं होगा क्योंकि हमें क्या हावर किसको करना है, बटन को हावर करना है। चलिए ठीक, यहाँ पे ऑप्शन देखिए आपको यहाँ पे बटन के बारे में लिखा है, सब कुछ ये बटन में ही चेंज हो रहा है, ओके। अब ये बैकग्राउंड टाइप में क्या है, अब आता है बैकग्राउंड टाइप, और अभी टेक्स्ट की बात हो रही थी, अब आता है बैकग्राउंड टाइप और कलर, ठीक है। बैकग्राउंड टाइप क्या रखना चाहते हैं, क्लासिक है, बैकग्राउंड किस टाइप का है, ठीक है। अब हम लोग सबसे पहला काम कलर चेंज करना, हम लोग यहाँ पे आते हैं और इसका कलर को चेंज कर देते हैं। कलर हमें कुछ यही कलर चाहिए, हम लोगों ने इस कलर को चेंज कर दिया, ठीक है। इसके अलावा आप अपने मन मुताबिक कोई भी कलर जा चाहें तो वो जाके, जैसे आपको अपना कलर चूज करना है कोई, आप यहाँ पे लिखिए कलर कोड।
कलर कोड रेड, ठीक है, कलर कोड रेड रखिए और यहाँ पे आपको कलर मिल जाएगा। और बहुत सारे ऐसे वेबसाइट है जहाँ पे आप जाकर अपने मन मुताबिक कोई भी कलर बना भी सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इतने सारे कलर हैं, उनके कोड यहाँ पे दिए गए हैं। आप उस कलर कोड को लाइए, जैसे मुझे ये कलर पसंद है मैं इसको लाता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे लाके इसको पेस्ट कर देता हूँ। ओके, चलिए मैं यहाँ पे लाता हूँ और इसको कर देता हूँ पेस्ट। ओके गाइस, मैं यहाँ पे करता हूँ। ओके, चलिए ये देखिए ये कलर मेरे मन मुताबिक हो चुका है। ओके, अब हमें क्या करना था एक्चुअली गाइस, हमें इसे करना क्या था, हवर करना था। क्या करना था, हवर। हम लोग हावर पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे अब यहाँ पे टेक्स्ट कलर पे नहीं जाएंगे, हम लोग यहाँ पे जाएंगे कलर पे और हावर करने के बाद इसका जो रंग है ग्रीन हो जाए। क्या हो जाए, ग्रीन। मैंने यहाँ पे किया और यहाँ पे हावर पे क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक हो जाएगा ग्रीन। ओके, या तो आप ऑटोमेटिक इसको ये भी लिख सकते हैं या तो हम लोग येलो लिख सकते हैं। देखिए कोई और कलर जो अच्छा लगे, ये कलर कुछ गाइस सही लग रहा है जो कि कुछ इसी से मिलता जुलता भी है। अब हावर का एनिमेशन कुछ देना चाहते हैं क्या आप, पल्स में देना चाहते हैं, ठीक है, सिंक में देना चाहते हैं, आप यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है, किस तरह देना चाहते हैं। अभी आपको आ, पल्स ग्रोव में देना चाहते हैं, ठीक है, माउस कोई भी कर सकता, कोई भी उस पर माउस ले जाएगा कुछ इस तरह से बीप करना शुरू कर देगा। सिंक में ले जाएगा, ठीक है, ऑटोमेटिक छोटा हो जाएगा, ठीक है, ग्रो में ले जाके ऑटोमेटिक जूम हो जाएगा, ठीक है। तो किस तरह से कौन सा आप लेना चाहते हैं वो अपने अपने मन मुताबिक आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं। जैसे हम लोग यहाँ पे ग्रो पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे क्लिक करें तो ऑटोमेटिक ये थोड़ा से जूम हो जाए। ओके, चलिए अब बॉर्डर टाइप में क्या बॉर्डर देना चाहते हैं, सॉलिड देना चाहते हैं, ठीक है, डॉटेड देना चाहते हैं, किस तरह से डबल देना चाहते हैं, क्या देना चाहते हैं वो अपने हिसाब से आप चूज कर सकते हैं, या तो इसमें नन भी कर सकते हैं। मैं फिलहाल में नन कर सकता कर दे रहा हूँ क्योंकि ये इसी तरह से अच्छा लग रहा है। ओके, चलिए गाइस, ये चीज हमारा जो होम पेज का है, पहला जो पेज है ये रेडी हो चुका है। ओके, चलिए, अच्छा गाइस, ये सारा का सारा चीज हम लोग अभी फ्री जो elementor का जो फ्री है हम लोग उससे यूज कर रहे हैं, ठीक है। ओके, अब हमें क्या चाहिए इसमें और क्या हम लोग एक्स्ट्रा ऐड करते हैं और हम लोग कैसे अपने पेज को डिजाइन करते हैं। अब होम पेज में और क्या दिखा सकते हैं हम लोग। ओके, चलिए अब हम लोग यहाँ पे क्लिक करते हैं। चलिए अब हम लोगों ने फिर से यहाँ पे क्लिक किया और हम लोग यहाँ पे जाते हैं और एक्चुअली गाइस हमें बनाना क्या है, हमें सबसे पहले ये चीज फिक्स कर लेना चाहिए कि हमें डिजाइन क्या करना है। ओके, चलिए तो जैसे अभी मैं आपको आखिरी और अंतिम एक चीज डिजाइन करके दिखाऊंगा, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट, क्योंकि गाइस elementor से डिजाइनिंग का जो है एक प्रोजेक्ट, जब हम लोग प्रोजेक्ट डिजाइन करना शुरू करेंगे, प्रोजेक्ट बनाना शुरू करेंगे तो वहां पे आपको खुद ही ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। वहां पे हमें ऑप्शन मिलने वाला है कि कैसे आप अपने पेज को डिजाइन कर सकते हैं और कैसे elementor से बहुत सारे टेम्पलेट हम लोग बनाएंगे और टेम्पलेट मैं आपको दूंगा भी, ठीक है। आपको वेबसाइट पे जाएंगे, आपको वहाँ पे नीचे लिंक भी डिस्क्रिप्शन में भी वो सारे कुछ बने बनाए हुए, जैसे मैं जो बनाऊंगा वो मैं आपको यहाँ पे दे भी दूंगा, ठीक है। आप अपने जिस, क्योंकि जिसी किसी का भी एरर वगैरह आएगा तो अपना जाके अपना से अपडेट करके चेक कर लेगा, ठीक है। वो सारा कुछ मिलेगा आपको, नोट्स वगैरह सब कुछ मिलेगा, आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। बस फिलहाल में एक एक पार्ट हम लोग और बनाते हैं, उसके बाद हम लोग इसको स्किप करेंगे और आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए, अच्छा ये चीजें तो हो गई। अब हमें गाइस सबसे पहले, अच्छा अब ये तो चीजें हो गई, अब हमें कोई चीज डिजाइन करनी है बोले तो कोई आइकन टाइप, ठीक है, आइकन हो, उस आइकन के साथ साथ कुछ चीजें लिखी हुई हो, ठीक है, तो कोई इमेज हो, उस इमेज के साथ कोई चीज लिखा हो। जैसे चलिए हम लोग एक आइकन लेते हैं, चलिए इसको हम लोग चार पार्ट में लिखते हैं, कितना बनाते हैं, सॉरी गाइस चलो तीन ही पार्ट बनाते हैं। हम लोगों ने कैंसिल किया, ये हम लोगों ने तीन पार्ट बना लिया, ठीक है। अब हम लोग एक नया डिजाइन शुरू करते हैं और यहाँ पे लिखते हैं आइकन, आइकन लिखते हैं, आइकन बॉक्स आ गया और यहाँ पे आइकन बॉक्स पे लेके क्लिक कर देते हैं, ठीक है। आइकन बॉक्स में क्या है, यहाँ पे लाइब्रेरी है, एसवीजी इमेज है, कुछ भी आप इमेज यहाँ तो कुछ भी आप अपने मन मुताबिक कुछ भी यहाँ पे अपलोड कर दीजिए। जैसे आ, हम लोग क्या करते हैं, इस पे लगा लेते हैं और हमें क्या लिखना है, कोविड नाइन्टीन, कोविड नाइन्टीन, ओके। अब कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड कोई कोई ना कोई टेक्स्ट हम लोग यहाँ से आके ले लेते हैं, ठीक है। कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड कोई टेक्स्ट हमें क्या मिल जाता है, कोविड नाइन्टीन से टेक्स्ट, चलिए ये हमारा कोविड नाइन्टीन से टेक्स्ट रिलेटेड टेक्स्ट आ गया और हम लोग यहाँ पे ले आके इसको करते हैं पेस्ट, ठीक है। ये हमारा कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड टेक्स्ट आ गया। ओके गाइस, अब गाइस इसे हम लोग चाहें तो बीच में करके कुछ इस तरह से डिजाइन कर सकते हैं, हम लोग चाहें तो इस तरह से भी कर सकते हैं, ओके क्लियर हो गया। ओके, अब हमें थोड़ा सा इसमें और भी बेहतरीन लुक देना है। हम लोग यहाँ पे एच टू एच जो भी हम लोग हेडिंग किस टाइप का हेडिंग देना है वो सब हम लोग अपने मन मुताबिक यहाँ पे कर सकते हैं। ओके चलिए मैं यहाँ पे दे देता हूँ एच टू, ओके कोविड नाइन्टीन के बारे में। ओके गाइस चलिए अब हमें क्या करना है कि हमें सेम इसी तरह इन चारों में भी बना देना है। चलिए मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे क्या करते हैं, हम लोग ले आके यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, यहाँ पे ले आके इसको पेस्ट कर देंगे। ओके गाइस ये हमारा डिजाइन रेडी हो गया। अच्छा अब हमें इसके कुछ कलर्स वगैरह चेंज करना है तो कैसे चेंज करेंगे, हम लोग इसी पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। जिसका भी इसमें से जिसका भी चेंज करना है उस पर सबसे पहले यहाँ पे आके एडिट आइकन बॉक्स वाला है, यहाँ पे क्लिक करिए, एडिट पे क्लिक कीजिए, एडिट करने का ऑप्शन आ जाए। अब यहाँ पे चले जाइए स्टाइल पे। ओके अब हमें इसका कलर चेंज करना है, तो अब हमें किस तरह का कलर चाहिए, अभी आपको ब्लैक चाहिए होगा, रेड चाहिए होगा, ठीक है। हम लोग फिलहाल इसको ब्लैक रखते हैं तो हम लोगों ने इसको रख दिया ब्लैक। ओके क्लियर है। अब आता है कंटेंट। कंटेंट का कलर क्या रखना चाहते हैं, जैसे अभी ये जो टाइटल है, टाइटल क्या ब्लैक रखना चाहते हैं, तो मैं टाइटल को चाहता हूं कि मैं इसको ग्रीन कर दूं, तो टाइटल क्या हो गया हमारा, थोड़ा सा ये डार्क में ग्रीन हो गया। ओके ठीक, अब यहाँ पे आगे बीच बढ़िए और ये जो डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन का क्या कलर रखना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन का मैं कलर चाहता हूँ एकदम ब्लैक हो जाए, ये पूरी तरह से क्या हो गया, ब्लैक। ओके, अब इसी तरह यहाँ पर भी क्या है, यहाँ पर भी आप चाहें तो कोई नया अपना इमेज रखिए, कुछ भी चेंज करिए और अपने मन मुताबिक जो भी कलर हो उस कलर को चेंज कर दीजिए। ओके गाइस, और आप चाहें तो इन सबको डिलीट कर दीजिए। जैसे बाय मिस्टेक आपने पहले आपको इस तरह से कोई भी सेक्शन बनाना है, आप इन सबको फिर से डिलीट कर दीजिए। आप एक बार पहले एक ही को डिजाइन कर लीजिए, अब यहाँ पे कॉपी कर लीजिए, ठीक है, और फिर अपने हिसाब से सबको फटाफट फटाफट चेंज करते चले जाइए। अपने हिसाब से जो भी आइकन चेंज करना है आपको, या तो आइकन चेंज करना है तो जो भी टेक्स्ट चेंज करना है, क्योंकि आपको बस टेक्स्ट नीचे चेंज करना होगा और आइकन चेंज करना होगा, ठीक है। तो वो चीज़ आप टेक्स्ट फटाफट चेंज करते जाएंगे, बाकी जो सेटिंग है, जो कलर्स वगैरह है, वो ऑटोमेटिक एक ही बार में सब कुछ वो ले लेगा, ठीक है। आपको बार बार सेटिंग में जाकर कलर चेंज करना, बार बार सेटिंग हर एक के लिए सेटिंग, ये सब चीज़ आपको करना नहीं पड़ेगा। तो बस आपको कोई एक सेक्शन डिजाइन करना होगा कंप्लीटली। ओके, चलिए, अच्छा ये चीजें हो गई। तो गाइस मेरे ख्याल से elementor के बारे में और पेज डिजाइन के बारे में मैंने आपको चीज बाकायदे बहुत ही अच्छे तरीके से बता दिया और ये चीज आपको समझ में भी आ गई होंगी, ठीक है। अब हम लोग इसको प्रीव्यू हम लोगों ने ऑलरेडी करके रखा हुआ था, हम लोग इसको चेक कर लेते हैं कि किस तरह से ये शो होगा। चलिए, अच्छा अगर आपको ये चीजें इसके नीचे गैप बहुत कम लग रहा होगा तो आप इसमें एक्स्ट्रा गैप भी ऐड कर सकते हैं। एक्स्ट्रा गैप कैसे ऐड कर सकते हैं मैं आपको दिखा सकता हूँ। इसमें आप क्या करिए, यहाँ पे जाइए, ड्रैग पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, यहाँ पे क्लिक करिए और यहाँ पे लिख लीजिए स्पेसर, स्पेसर पे क्लिक कीजिए। कितना स्पेस रखना चाहते हैं आप, कितना, 200, 300, 500, 600, कितना कितना स्पेस रखना चाहते हैं आप उतना स्पेस यहाँ पे रख दीजिए, ठीक है। मैं यहाँ पे स्पेस बहुत ही कम कर देते हैं हम लोग, ठीक है। यहाँ पे हम लोग कर देते हैं एकदम कम स्पेस, 10। हमें चाहिए कितना गाइस, चलिए 13 बहुत है, ठीक है। हम लोगों ने यहाँ पे अपडेट किया और हम लोग यहाँ से फिर चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए कुछ स्पेस मिला आपको एक्स्ट्रा, ठीक है, कुछ स्पेस हो गया। अपने मुताबिक चाहे तो आप इसको और भी स्पेस ला सकते हैं। तो मेरे ख्याल से आपको पेज डिजाइन करना आ गया होगा। इस नेक्स्ट पार्ट में हम लोग पोस्ट डिजाइन करना सीखेंगे, कैसे पोस्ट को, कैसे किसी भी वेबसाइट पे पोस्ट डालते हैं, ठीक है। ओके, सो मेरे ख्याल से आज की वीडियो के लिए इतना ही, और तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। और इससे रिलेटेड जो भी चीज़ें नई नई चीज़ें होंगी, मैं आपको कुछ लिंक और कुछ चीज़ें जो होगा, टेक्स्ट वगैरह होगा, मैं वेबसाइट के डिस्क्रिप्शन में, इसी लेसन के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ताकि आप उसको एक बार पढ़ लीजिएगा कौन सी थीम और कौन कौन से थीम होते हैं जो कि बेस्ट होते हैं, ठीक है।